और दोस्तों कैसे हो यार सारे, मैं आप सभी को welcome करता हूं आप सभी के favourite YouTube channel JR college में दोस्तों, जो कि एक पार्ट है यूट्यूब चैनल jrtutorials का। मेरा नाम है गौरव मुंद्रा और मैं जो कॉमर्स के बच्चे खासकर इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ वो सभी को मैं एसपी एंड ओसीएम पढ़ाता हूं। और इसी के साथ दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए लेके आ चुका हूं ट्वेल्थ का एस, एसपी के जो बच्चे प्यारे से ऐसा वेट कर रहे थे कि सर भाई आपने फोर्थ फिफ्थ सिखा दिया, बहुत अच्छी बात है, आगे भी तो पोर्शन बचा है, कराओ उसे। तो दोस्तों बस तुम्हारी बात मैंने मान ली है और मैं आप सभी के लिए आज ये एक ऐसा लेक्चर लेके आया हूं जिससे आपके थ्री चैप्टर्स एक साथ कवर होंगे। नहीं, एक लेक्चर में पूरा कवर नहीं हो जाएगा, मैं बताऊंगा कब ये कवर होगा, कंप्लीट होगा, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। जैसे आज देखो ये टाइटल देखो, लेसन सिक्स सेवन एट, तो आज हम ये Lecture 1 में हम ये सीधा तीन लेसन के थियरीज को कंक्लूड करने वाले, लाइक स्टार्ट करने वाले। कंक्लूड तो नहीं होगा, वो कंक्लूड नेक्स्ट लेक्चर में होगा, लेकिन तीन चैप्टर्स की थियरीज हम इस लेक्चर में सीखेंगे। Lesson number six seven and eight. देखो यार दोस्तों कंफ्यूज नहीं होना है। Lesson number one, lecture one, lecture two, lecture three ऐसे आता था पहले, लेकिन अब जो टाइटल है lesson number six seven eight lecture one, lesson number six seven eight lecture two. जिस दिन ये जब मैं आपको बोल दूंगा, suppose for example lecture number four चल रहा है, lecture number four lesson number six seven eight, और मैं आपको बोलता हूं कि ये लास्ट लेक्चर होगा, तो जिस दिन लेक्चर फोर फिनिश होगा आपका तीनों के तीनों चैप्टर फिनिश हो जाएंगे, सिक्स सेवन एट। ठीक है, मिलते जुलते चैप्टर्स है और साथ ही साथ इसकी थियरीज जो है ना दोस्तों, ये totally start of your SP के लेसन्स पे डिपेंड करती है। अगर आपको मेंबर्स क्या होता है पता है, डिबेंचर होल्डर्स पता है क्या होता है, आपको फिर दोस्तों डिपॉजिट होल्डर पता है क्या होता है। तो ये सब हमने लेसन नंबर सेकंड में सीखा था एसपी के, लेसन नंबर फोर में सीखा, फिफ्थ में सीखा। अब वो सभी को हम लेटर भेजने वाले, और ये जो लेसन है ना दोस्तों लेटर्स के रिलेटेड, ये वही लेसन है जिसका आप सभी से ऐसा बेसब्री से वेट कर रहे थे कि सर वो फाइव मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं जिसमें लेटर बनाना होता है, क्या वो ट्वेल्थ में हमें नहीं है? बिल्कुल है आपको दोस्तों, और वो लेसन आ चुके हैं यार। Lesson number six seven eight simply talks about letters, correspondence जिसको बोलते हैं। और करस्पॉन्डेंस का मतलब ये होता है कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन आप ये कह सकते हो कि यार एक एक इंसान अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू है बताना चाहता है दूसरे इंसान को, ठीक है। चलो उस पर देखेंगे हम, समझेंगे आगे, सब कुछ समझेंगे। फिलहाल आप इस लेसन पे मत जाओ, आप फिलहाल इस लेसन को पढ़ने के कंसेप्ट पे जाओ, किस तरह से आपको स्टार्ट करना है। लेसन सिक्स सेवन एट और उसका Lecture 1 तैयार एकदम। दोस्तों ये वीडियो को आपको सभी दोस्तों को शेयर करना, उनको बोलना है भाई चार पांच लेक्चर मैक्सिमम मैक्सिमम शायद इससे भी ज्यादा नहीं लगेगा कि चार लेक्चर के अंदर तेरे लेसन सिक्स सेवन एट हो रहा है दोस्त, आजा फटाफट ये सर की वीडियो देख, चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। देखो यार दोस्तों ओसीएम अगर किसी ने पढ़ा हो मुझसे, मैंने लेसन नंबर टू के लिए आपको एकदम इजी करके दिया। एसपी के लिए लेसन नंबर सिक्स सेवन एट में एक ऐसा शॉर्टकट बताऊंगा जिससे आपका सारा काम हो जाएगा।
तो ये बात पे लाइक बनता है, ठीक है, आपको लाइक करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है। आई होप आप सभी ने सब्सक्राइब कर रखा है चैनल को, और ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी जहां पे आपको प्यार बांटना है, और चैनल को तो बांटना ही है। कमेंट सेक्शन में एकदम प्यार दिख जाना चाहिए, खासकर ये वाले टैक्टिक के लिए जो आज मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो स्टार्ट करें अभी, आइए देखते हैं लेसन नंबर सिक्स का नाम correspondence with member, lesson number seven का नाम करस्पॉन्डेंस विथ डिबेंचर होल्डर है शायद, और लेसन नंबर एट का नाम है करस्पॉन्डेंस विथ डिपॉजिट होल्डर। तो एक ही लेक्चर में आप तीन लेसन की शुरुआत कर रहे हो, तो इस शुरुआत को चलो आराम करते हैं। और ये पहला पॉइंट, एक सेकंड, आई होप आप सभी को मेंबर पता है क्या होता है, डिबेंचर होल्डर पता है क्या होता है, डिपॉजिट पता है क्या होता है, करस्पॉन्डेंस यानी कि कम्युनिकेशन करना, कम्युनिकेशन करोगे आप इन रिटर्न फॉर्म में, और रिटर्न फॉर्म में भी पता है क्या, लेटर के द्वारा, और ये लेटर आप सभी ने इलेवेंथ में करा है, एक बार फिर उसे आपको ट्वेल्थ में करना है। तो जो इलेवेंथ में आपने पांच मार्क पाए थे, फाइव में से थ्री फोर जितने भी आपको मार्क्स मिले हो, इस बार वो समय आ चुका है वापस उसको फाइव टू फाइव कन्वर्ट करने का। पहला point, precautions to be taken by secretary. Secretary कौन? Company secretary. प्रिकॉशंस, उसको किन चीजों का ध्यान रखना है वाइल करस्पॉन्डिंग या वाइल कम्युनिकेटिंग विथ मेंबर्स। एक कंपनी सेक्रेटरी कंपनी में जब काम करता है और उसे कंपनी सेक्रेटरी को कंपनी के मेंबर्स के साथ कुछ कम्युनिकेशन करना पड़ता है लेटर सेंड करते द्वारा, तो वो उस मेंबर को किन बातों से किस तरह से बात करेगा, उस मेंबर से किस तरह से बात करेगा, पहला क्वेश्चन। तो इसमें ना यार कुछ हेड पॉइंट्स है दोस्तों, लेकिन इस पे बढ़ने से पहले इसका एक और लेसन नंबर सिक्स का पॉइंट है ये। अब मैं तुम्हें लेसन नंबर सेवन का एक बताता हूं। लेसन नंबर सेवन में पहला ही जो थियरी है ना वो ये, precautions to be taken by secretary while corresponding with debenture holder. एक सेकंड दोस्तों, लेसन नंबर सिक्स में पता है क्या है? लेसन नंबर सिक्स में मेंबर्स की बात की जा रही है, लेसन नंबर सेवन में डिबेंचर होल्डर्स की बात की जा रही है, और लेसन नंबर एट में किसकी बात की जा रही है भाई? डिपॉजिटर्स के बारे में बात किया जा रहा है। समझ में आया? तो मतलब लेसन सिक्स सेवन एट क्वेश्चन तीनों का एकदम सिमिलर, बस वहां पे बातें अलग अलग हो रही है। यहाँ पे बातें डिपॉजिटर्स की हो रही है, यहाँ पे बातें डिबेंचर होल्डर की हो रही है, और यहाँ पे मेंबर। प्रिकॉशंस सब में एक लिखोगे तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, प्रॉब्लम सॉल्व हो गई यहाँ पे। लेकिन मैं आपको बोलूंगा सब में एक मत लिखो, थोड़ा बहुत डिफरेंट होना चाहिए। और मेरी बात सुनो, ये तीन थियरी क्वेश्चन में से कोई एक क्वेश्चन एग्जाम में बनता है, प्रीलिम्स में आपके पक्का बनेगा, टर्म में बनता ही है, यूनिट टेस्ट में भी बन जाता है, क्योंकि बच्चे इसकी थियरी छोड़ के जाते हैं। तो आपको बस ये एक लेक्चर देखना है, फटाफट ये हेड पॉइंट समझने, आठ पॉइंट्स है, सारे के सारे लिख के आने और करो फिर <laughs> स्टार्ट। चलो, करेक्ट इंफॉर्मेशन। जब एक कंपनी सेक्रेटरी मेंबर से कुछ इंफॉर्मेशन, कुछ करस्पॉन्डेंस करता है, यानी कि उससे कम्युनिकेशन करता है, तो उसको मेक श्योर करना है कि वो करेक्ट इंफॉर्मेशन दे। जैसे मेंबर के साथ उसको कुछ बात करनी थी, उसने मेंबर को बताया कि आप सभी की मीटिंग होने वाली है दस तारीख को। कंपनी सेक्रेटरी ने दस तारीख तो लिखी, लेकिन सितंबर के जगह अगस्त लिख दिया। अब क्या होगा भाई?
अगस्त तो छोड़ो नवंबर लिख दिया, अब क्या होगा भाई? कंपनी सेक्रेटरी ने दस तो लिखा, लेकिन क्या करेक्ट इंफॉर्मेशन के साथ उसने उस पर्सन के साथ कम्युनिकेशन करा? नहीं ना। तो कंपनी सेक्रेटरी पे एक बहुत बड़ा रोल होता है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो जब भी किसी भी मेंबर्स के साथ कम्युनिकेशन करेगा, किसी मेंबर्स के साथ करस्पॉन्डिंग करेगा, करस्पॉन्डेंस करेगा, तो वो क्या करेगा, करेक्ट इंफॉर्मेशन उसने लिखा है एक बार वो मेक श्योर करेगा और तभी वो उसको सेंड करेगा। समझ में आया? चलो अगला फिर क्या, लूसिड लैंग्वेज। भाई प्यारी प्यारी लैंग्वेज का इस्तेमाल करना है, ऐसी सिंपल लैंग्वेज का इस्तेमाल करना है, डिफिकल्ट वर्ड्स यूज नहीं करना है। ऐसे वर्ड्स आपको यूज नहीं करना है जिसमें आपको डिक्शनरी खोल के बैठना पड़ जाए या आपको गूगल करना पड़ जाए। जब कोई अगला पर्सन उसको रीड करे एक बारी में, उसको समझ में आ जाए, उसको कहते हैं lucid language, easy language, easy to understand, ज्यादा इसमें बड़ा चढ़ाकर शब्द इंग्लिश के यूज ना किए हो। चलो फिर क्या है, प्रॉम्प्ट रिस्पॉन्स। देखो यार ये ना लड़कियों की तरह होती है। कुछ लड़के क्या करते हैं, किसी लड़की पे एकदम ऐसे लगातार मैसेज करते हैं और फिर वेट करते हैं। तो लड़कियां क्या करती हैं, लड़कियां भी भाव खाने लग जाती है, अरे तुझे बड़ा इंतजार है मेरे मैसेज का, रुक जा, मैसेज रिप्लाई नहीं करूंगी। तो ऐसा ही दोस्तों कंपनी सेक्रेटरी क्या करता है ना, जब किसी को मैसेज देता है तो अगला भी उसका चीज का रिप्लाई करेगा। सोचो कंपनी सेक्रेटरी ने एक किसी पर्सन, एक किसी मेंबर को एक करस्पॉन्डेंस भेजा, एक लेटर भेजा, वो करस्पॉन्डेंस उसको तीन तारीख को मिला, ठीक है। कंपनी सेक्रेटरी ने बोला था प्लीज हो सके जितना जल्दी हो सके रिप्लाई देना, तो उस पर्सन ने ना उसका जो लेटर है दो मिनट के अंदर रीड कर लिया, लेकिन उस पर्सन ने रिप्लाई नहीं दिया कंपनी सेक्रेटरी को। भाई उसका ईगो हट हो गया, मैं इधर पागल बैठा हूं, नहीं मैं इधर मैं टाइम पास कर रहा हूं, मैं इधर तेरे को मैंने बोला था दो दिन के अंदर तेरे को रिप्लाई देना है, तूने दो मिनट में मैसेज सीन कर लिया, लेकिन तूने छह घंटे तक रिप्लाई नहीं दिया, ये क्या बात हुई? मेरा ईगो हट हो गया। अब अगर तू अब रिप्लाई भी देगा ना तब भी मैं तुझे रिप्लाई नहीं करूंगा। कंपनी सेक्रेटरी ऐसा नहीं कर सकता। जैसे ही उसको किसी के थ्रू एक रिस्पॉन्स मिलता है तो उसको मेक श्योर करना है कि उसके रिस्पॉन्स का वापस रिप्लाई करे as fast as possible, as soon as possible, in a correct way. समझ में आया? उसको एटीट्यूड नहीं दिखाना है, ठीक है। क्या नहीं दिखाना है? एटी नहीं दिखाना, मतलब अच्छा ठीक है रिस्पॉन्स आ गया तेरा, ठीक है मैं भी रिस्पॉन्स करता हूँ। नहीं तो कोई कंपनी सेक्रेटरीज ऐसी होंगे ना, नहीं मेरे को कैसे लेट रिप्लाई कैसे दिया उसने, चांस ही नहीं, मैं मैसेज ही नहीं कर रही अब, है ना। ऐसा नहीं कर सकते आप, ठीक है। तो जो लड़कियां हैं जिनका लेट रिस्पॉन्स देने का तरीका है तो चेंज करो अगर आपको सीएस बनना है तो, ठीक है। चलो प्रॉम्प्ट रिस्पॉन्स दिया करो, ठीक है, मस्ती कर रहा हूँ, ठीक है। फिर है सेक्रेसी। जब एक कंपनी सेक्रेटरी किसी भी मेंबर को कुछ इंफॉर्मेशन सेंड करता है तो वो सिर्फ उस पर्टिकुलर मेंबर को ही मिलना चाहिए, पूरे गांव को नहीं बताना कि मैंने उसको वो मैसेज इंफॉर्मेशन जो है ना मैंने उसको फैला है, पता है तेरे को मैंने भेजा था उसको वो मेल मैंने भेजा था, और तुझे पता, समझो ना यार कोई कॉम्पिटिटर तुम्हारा, तुम उसको जाके बता रहे हो, तुझे पता है क्या ये ये जो ये ना मेरे कंपनी का मेंबर है, मैं इसको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ, एकदम हमारी कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन होती है ना, तेरे को सब ये मेंबर को मिलेगा, आपको ऐसे जाके किसी को भी नहीं फैलाना है भाई। आपको मेक श्योर करना है वो मैसेज आपका जो भी कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन हो सिर्फ कंपनी सेक्रेटरी एंड उस मेंबर के पास में हो, कोई मिडल मैन ना हो, डायरेक्ट इंफॉर्मेशन उसके पास ही गया।
सेक्रेसी मेंटेन होना, क्योंकि आपको भी पता है दोस्तों, अगर कंपनी के ट्रेड सीक्रेट्स लीक हो जाएंगे या कंपनी के कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन लीक हो जाएंगे तो कंपनी के लिए बहुत डिसएडवांटेजेस वो हो सकता है। चलिए फिर क्या है, कर्टसी। जब एक कंपनी सेक्रेटरी किसी मेंबर के साथ कम्युनिकेशन करेगा, बातचीत करेगा ना, कम्युनिकेशन वही बातचीत, तो कंपनी सेक्रेटरी पता है क्या करेगा, बड़े प्यार से बात करेगा, ठीक है, हेलो सर कैसे हो आप। सर भी ऐसा जरूरी नहीं होता, लेकिन एक रिस्पेक्ट आप देना चाहते हो, भले वो आपसे छोटे हो या आप बड़े हो, क्या फर्क पड़ता है यार, किसी की आप अच्छे से बात कर लो तो वो गलत नहीं होता ना। तो वही है कर्टसी, वो एकदम प्यार से बात करता है, अरे सर कैसे हो आप, गुड मॉर्निंग, कैसा है, एकदम सब बढ़िया चल रहा है आपका, कैसा दिन चल रहा है। एक लेटर की शुरुआत वो कुछ इस तरह से करता है, लेकिन जब उसे कोई इंसान भी मिलता है तो वो उस तरह से उससे बात करता है। जब कंपनी सेक्रेटरी एक लिफ्ट में भी जाता है तो उसके बाजू में बहुत सारे लोग होते हैं, तो ऐसे चुपचाप एकदम ऐसे स्टिफ आदमी नहीं बनता, वो क्या करता है, सबसे कम्युनिकेट करने की कोशिश करता है। वो कंपनी सेक्रेटरी है, ऑब्वियसली केएमपी है तो लोग उसको उस हिसाब से इज्जत भी देते हैं, टेंशन ना लो। फिर वो उसको बोलेगा कि कैसे हो सर, कि आप कैसे दिन गए आपका, एकदम कर्टसी, कर्टसी यानी कि प्यारे शब्द यूज करने हैं, अब्यूजिव लैंग्वेज यूज नहीं करना, भले ही सामने वाला आपको गाली रिप्लाई दे रहा है, ठीक है, लेकिन आपको प्यार से बात करना है कि कोई बात नहीं सर, आप ऐसे मत बोलो प्लीज सर, मैंने भी आपसे रेस्पेक्टफुल वे में बात किया, प्लीज सर आप भी ऐसे करो नहीं तो मुझे आपके अगेंस्ट कंप्लेंट करना पड़ेगा। कुछ इस तरह के आपको इस्तेमाल करनी होती है तरीके, सो दैट आप अगले पर्सन को बिना गाली दिए, बिना अब्यूजिव लैंग्वेज यूज करे भी उनको आप अपने जाल में फंसा सको। तो इसको कहते हैं कर्टसी। बड़े प्यार से अपना काम निकलवाना है कंपनी सेक्रेटरी को, गुस्सा से कुछ नहीं होता दोस्त, वो यही पॉइंट कहना चाहता है। फिर क्या है, लीगल मैटर्स। मेरे दोस्त, जब एक कंपनी सेक्रेटरी किसी भी पर्सन के साथ कोई कम्युनिकेशन करता है इन अ फॉर्मल वे, तो उसमें ना वो कुछ लीगल सेक्शंस लिख सकता है, कुछ लीगल प्रोविजंस लिख सकता है, रूल लिख सकता है। तो सोचो यार, अगर मैंने कंपनीज एक्ट 2013 के जगह कंपनीज एक्ट 2016 लिख दिया, 19 लिख दिया, 23 लिख दिया, जो मन में आया, या फिर मैंने कुछ सेक्शन 2 सबसेक्शन 20 जो कंपनी का डेफिनेशन है, मैंने अगर उसके जगह पे सेक्शन 2 सबसेक्शन 22 लिख दिया जो कि किसी और चीज का डेफिनेशन है, सही सही किया कि नहीं? मैं एज अ कंपनी सेक्रेटरी शायद मेरे से बहुत बड़ी मिस्टेक हो गई ना, क्या बताना चाहता था, क्या बताना मैं मुझे पड़ गया। तो लीगल मैटर्स पे आप जब बात करते हो, मेक श्योर आप करेक्ट चीजों पे बात कर रहे हो, करेक्ट इंफॉर्मेशन पे बात कर रहे हो। एक बार सेंड करने से पहले उस पर्सन को इंफॉर्मेशन खुद रीड कर लो यार कि तुमने क्या लिखा है, उसको देख लो, फिर अगले को भेजो। फिर क्या है, कंसिडरेशन। ये जो अभी हमने पॉइंट पे बात की थी ना, कंसिडरेशन, चलो इसको एक एग्जांपल से बताने की कोशिश करते हैं। ये है अपना भैया कंपनी सेक्रेटरी सीएस। इस पर्सन ने, ये पर्सन, इसका नाम है बी, इसका नाम है ए, ठीक है दोस्तों, इसका नाम ए है, इसका नाम बी है। ये बी जो है ये कंपनी का मेंबर है भैया।
तो कंपनी सेक्रेटरी क्या करता है, इसको कंपनी सेक्रेटरी क्या करता है पता है, ये मेंबर को एक करस्पॉन्डेंस भेजता है। करस्पॉन्डेंस भेजा, ये मेंबर को ना दोस्तों थोड़ा सा इसमें ये डांट देता है कंपनी सेक्रेटरी, गुस्से में लिख देता है लेटर्स, लेटर को गलत गलत शब्दों का इस्तेमाल करता है, अब्यूसिव लैंग्वेज नहीं होती बट एक हार्श वे में उसको कम्युनिकेट करता है। तो ये जो बी है ना यार, ये नाराज हो जाता है, तूने ऐसे कैसे बात कर ली, मा-, मानता हूँ मैं भी मेंबर हूँ कंपनी का भाई, मैं भी ओनर हूँ, तू होगा कंपनी सेक्रेटरी लेकिन मैं कंपनी का ओनर हूँ, मेंबर हूँ मैं कंपनी का, तो तूने ऐसे कैसे बात कर ली। तो कंपनी सेक्रेटरी को मेक श्योर करना है जब वो किसी से बात करता है और अगर उसने कुछ गलत बोल दिया तो अगला भी उस पर फायर बैक कर सकता है। समझ में आया? अब सोचो सी एस ये जो ए है इसने बी से कुछ गलत बात कर दी, बी हो गया नाराज, तो बी ने भी ए से कुछ गलत बात कर दी, मतलब बी ने क्या करा, कंपनी सेक्रेटरी के गलत बातों का ही तो रिप्लाई दिया है। कंसिडरेशन, कंसिडरेशन का मतलब होता है समथिंग इन रिटर्न, ठीक है, क्विड प्रो क्यो, ये इसका लैटिन वर्ड है और इसका ये मतलब होता है समथिंग इन रिटर्न। अगर आपने कुछ किया है तो बदले में आपको भी कुछ मिलेगा, कर्मा। हाँ, लेकिन यहाँ पे हम कर्मा की बात नहीं करेंगे, यहाँ पे हम कंसिडरेशन की बात कर रहे हैं। अगर कंपनी सेक्रेटरी ने कुछ गलत काम किया, कुछ गलत वे में इंफॉर्मेशन पास ऑन किए, तो जिस बंदे को बुरा लगा होगा ना उस चीज का, वो भी उस बंदे को कंपनी सेक्रेटरी पे बैकफायर देगा कि भाई तूने ऐसे कैसे बोल दिया। तो कंपनी सेक्रेटरी को ये चीजों का ध्यान रखना है कि आप पे बैकफायर आए तो इतना बड़ा ना आए कि आपके पोजीशन पे ही आपको नुकसान हो जाए। तो आपको अच्छी तरह से फॉर्मल वे में कम्युनिकेशन करना है, किसी के भी दिल को बुरा ना लगे और आपका इंफॉर्मेशन प्रोवाइड हो जाए। अरे ठीक है भाई, समझ में आया। चलो कंसिडरेशन। फिर है इमेज ऑफ कंपनी। देख मेरे दोस्त, आप कंपनी सेक्रेटरी हो ना, तो आप एक कंपनी के बिहाफ में कम्युनिकेट कर रहे हो। Company is an artificial person, ना कंपनी के हाथ है, ना कंपनी के पाव, ना कंपनी के वॉइस भी नहीं उनके पास। तो, तो ये कंपनी जो है दोस्तों, ये चलती पता है किससे है, इसको चलाते तो board of director, CEO, CFO वगैरह सब है, लेकिन इसका हाथ पाव रिप्रेजेंटेटिव ये होता है इसका कंपनी सेक्रेटरी, ये इसकी पोजीशन। तो कंपनी सेक्रेटरी को मेक श्योर करना है कि वो कुछ भी काम करे तो उससे कंपनी के इमेज को ठेस ना पहुंचे। समझ में आया? बहुत इंपॉर्टेंट लाइन बोल दी मैंने। ऐसा काम करना है, आप खुद के लिए काम नहीं कर रहे हो, आप अपने आप को प्रेजेंट नहीं कर रहे हो, आप पूरी कंपनी को प्रेजेंट कर रहे हो भाई। तो कंपनी के बिहाफ में जब आप किसी से बात करोगे तो आपको सोचना है कि आप किस लेवल पे जाके बात करोगे। आप कंपनी को प्रेजेंट कर रहे हो ना, रिप्रेजेंट कर रहे हो ना, तो इतने अच्छे तरीके से बात करो कि हाँ यार कंपनी सेक्रेटरी हो तो ऐसा, तभी ये कंपनी इतनी आगे है, ऐसे ऐसी तारीफ आपको सुनने मिलती है, ठीक है। और एक कंपनी को सक्सेस पे एक कंपनी सेक्रेटरी का हाथ बहुत ज्यादा होता है। ये एक आप कह सकते हो ना, ये जो कोर्स है, ये जो डिग्री है, ये प्रोफेशनल कोर्स है और ये ना मार्केट में लोग इसको भी इतना समझते नहीं है, बट और वही लोग नहीं समझते जो कॉर्पोरेट सेक्टर में काम नहीं करते या जिनको कॉर्पोरेट सेक्टर का आइडिया नहीं है।
ये वही लोग होते हैं जो जिन्होंने सिर्फ आसपास में देखा है लोग शॉप वगैरह है ना, तो ज़्यादातर ये लोग समझ नहीं पाते सीएस के कोर्स को। लेकिन आप सब समझो, इसके लिए आपके ट्वेल्थ में और इलेवेंथ में एसपी का ये ऑप्शन होता है। ये आपको एक करियर गाइड करना चाहता है दोस्तों कि आप ट्वेल्थ के आफ्टर के बाद भी क्या कर सकते हो भाई, सीएस कर सकते हो। ऐसा नहीं है डिग्री के बाद भी लोग सीएस करते हैं, लेकिन आप अगर पहले कर दोगे तो वो अच्छा होता है। चलो मैं कहाँ भटक रहा हूँ, अब मैं क्या बोल रहा था, ये क्वेश्चन देखो यार, precautions to be taken, exam में ऐसा ही आएगा, precautions to be taken by secretary while corresponding with, question से बदलेगा यहाँ पे। मेंबर आया तो ये लिखना है, डिबेंचर होल्डर आया तो ये लिखना है। अब बच्चा कह रहा है सर यहाँ पे आठ पॉइंट अलग, वहां पे आठ पॉइंट अलग, कुछ एक कर दो ना, सेम लिखो चलेगा। यहाँ पे आप कर्टसी वाला पॉइंट रिपीट है, प्रॉम्प्ट रिस्पॉन्स रिपीट है, लीगल प्रोविजन रिपीट है, ट्रांसपेरेंसी एक अलग पॉइंट है, कंसाइजनेस अलग पॉइंट है, प्रिसाइज इंफॉर्मेशन भी ठीक है, कुछ से लिख सकते हो। प्रिसाइज इंफॉर्मेशन मतलब जितना बोला है उतना ही देना है भाई, छोटी इंफॉर्मेशन, समरी, पूरी कहानी नहीं बतानी, ठीक है। कंपनी में क्या चला, कंपनी में किसकी डेथ हो गई, कंपनी में किसका लफड़ा चल रहा है, कंपनी में किसका डाइवोर्स हो गया, अरे नहीं जानना उसे, प्रिसाइज इंफॉर्मेशन दे, ठीक है। छोटी इंफॉर्मेशन, जितना काम का इंफॉर्मेशन थी उतना दिया, समरी में देना है, पूरी कहानी नहीं बतानी। अब बहुत साल पहले हमारी कंपनी बंद हुई, अरे भाई तेरी कंपनी कब, मुझे क्या करना है, तू आज क्या हुआ ये बता। प्रिसाइज इंफॉर्मेशन, सेक्रेसी ये पॉइंट हो गया, प्रिसाइज इंफॉर्मेशन हो गया, image and goodwill of a company हो गया। एग्जाम में मेंबर का क्वेश्चन आएगा तो आप इसमें से कोई भी आठ पॉइंट लिख दो, आठ ही लिखना है भाई, आठ लिख के आओगे। अब क्वेश्चन समझो, आप पढ़ के गए थे मेंबर का, क्वेश्चन आ गया एग्जाम में डिबेंचर होल्डर का, अब क्या करोगे मेरे भाई, क्या करना है, फुल जो डांस आता है करो, गरबा आता है गरबा करना, ठीक है, और फिर भांगड़ा आता है भांगड़ा करना, और नहीं आता तो फिर भी नाच लेना भाई, कुछ तो करके आना। क्या करोगे पहले, ये जो पॉइंट रिपीटेड है ये तो आपको सारे इसमें आपका याद हो गया। अब यहाँ पे कुछ दो तीन पॉइंट है, ये मैं आपको बता देता हूँ, आपको एग्जाम में अगर मन करना होगा तो आप मेंबर में ये भी लिख के आ जाना, दस पॉइंट लिख दोगे कोई बात नहीं, पर दस मत लिखो, आठ ही लिखो तो सही हो जाएगा। चलो लाइक एक तरह से कॉमन पॉइंट है ये। चलो फिर क्या, पहला कर्टसी हो गया, प्रॉम्प्ट रिस्पॉन्स हो गया, लीगल ट्रांसपेरेंसी, ये वही पॉइंट है दोस्तों कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन वाला। अगर आप, अगर समझो एग्जांपल, अगर ए ये कंपनी सेक्रेटरी इसने कम्युनिकेट करा बी से, ए ने बी से कम्युनिकेट करा, तो सी डी ई एफ और बहुत सारे लोग, ये सब लोगों का नाम है, इन सभी को पता भी नहीं चलना चाहिए कि ए ने बी से कम्युनिकेट करा। ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंट इंफॉर्मेशन आपको ट्रांसफर करना है, एक चीज वहां दूसरी जगह पहुंच जानी चाहिए और किसी को भनक भी ना लगे, इसको ट्रांसपेरेंसी बोलते हैं। चलो फिर है कंसाइजनेस। कंसाइजनेस का दोस्तों बहुत इजी मीनिंग है, short simple up to the point, short simple up to the point. काम क्या है भाई वो लिख सीधा। जैसे ए को बी को शेयर सर्टिफिकेट देना था, ये मेंबर था, नहीं ये तो डिबेंचर होल्डर है, तो समझो मतलब डिबेंचर होल्डर में लिख रहे हैं ना, तो आपको वर्ड्स का ध्यान रखना है। ए ने बी को डिबेंचर होल्डर की वो रिसिप्ट दी, ठीक है, या समझो डिबेंचर ट्रस्टी ने इन सभी को मीटिंग में बुलाया है, तो ए ने बी को दिया, ये बी जो है डिबेंचर होल्डर है, सीएस ने बोला अरे बी सुन, तुम्हारे डिबेंचर ट्रस्टी ने सारे डिबेंचर होल्डर्स का एक मीटिंग बुलाया है, तो आप सभी को प्रेजेंट होना है। अब ये सी डी ई एफ ये पता है कौन थे? ये सारे इक्विटी शेयर होल्डर्स थे। चलो इक्विटी भी नहीं रखता हूं, एक काम करता हूं, ये सारे क्या बनाए इनको बताओ यार। चलो ये सारे अपने पता है क्या थे? सप्लायर थे, सप्लायर। ये सारे अपन को माल बेचते हैं, गुड्स, रॉ मटेरियल्स। मीटिंग भी एक ही है, इनको क्या लेना देना, इनके पास तो ये इंफॉर्मेशन पहुंचना भी नहीं चाहिए, ठीक है। कंसाइनेस, जिसका काम पॉइंट ऑफ व्यू एकदम बताओ, अप टू द पॉइंट, बात को फैलाओ नहीं, up to the point. A B को भेजेगा, आपको ये ये तारीख को आना है, आपकी ये मीटिंग है, बस एंड ऑफ डिस्कशन, फालतू बातें नहीं करनी। इसको कंसाइसनेस बोलते हैं, अप टू द पॉइंट. चलो अब देखो एग्जाम में समझो मेंबर्स नहीं आया, डिबेंचर होल्डर नहीं आया, लेकिन पता है एग्जाम में क्या आ गया, ये डिपॉजिटर। क्या करोगे? डांस करोगे, भांगड़ा करो, गरबा करो, या जो भी आपको डांस आता है करो। लेकिन क्योंकि दोस्तों सोचो ना यार, मेंबर्स, डिपॉजिटर्स और डिबेंचर होल्डर, तीन पॉइंट, ये तीन क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं और तीनों क्वेश्चन का एक ही आंसर है भाई। ये आठ पॉइंट देखो अभी इसमें से कितने रिपीट होते हैं। लीगल प्रोविजन लिखना है, गलत सेक्शन प्रोविजन रूल्स नहीं लिखकर आना है, जो पॉइंट ऑफ व्यू गलत हो जाएगा नहीं तो। कर्टसी, प्रॉम्प्ट रिस्पॉन्स हो गया, एक्यूरेसी एक नया पॉइंट है, चलो इमेज एंड गुडविल हो गया। इमेज एंड गुडविल मतलब रेप्यूटेशन, तुम कंपनी के बिहाफ में मैसेज कर रहे हो, उसको वैसा गलत शब्द मत यूज करना, कंपनी को रिप्रेजेंट कर रहे हो, सिखाना मेंबर में, वही वाला पॉइंट है। योर यू एटीट्यूड, ठीक है, ये अलग पॉइंट है, कंसाइजनेस हो गया, मैक्सिमम सेक्रेसी। तो ये पॉइंट में भी कुछ दो नए पॉइंट है, ठीक है। देखो इसका एक समरी भी दूंगा, टेंशन मत लो, पता है कंफ्यूज वगैरह हो गए होंगे शायद। एक्यूरेसी, एक्यूरेट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड होना चाहिए मेंबर को, मेंबर की ही मीटिंग है, उसका ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड होना चाहिए। सोचो ना यार, डिबेंचर होल्डर को मैं ये बता रहा हूँ मेंबर की मीटिंग कब है, इक्विटी शेयर होल्डर की। डिबेंचर होल्डर बोले आपको रिप्लाई करेगा, पता है क्या, भाई देख डिबेंचर होल्डर तो मैं हूं, इक्विटी शेयर होल्डर की मीटिंग हो रही है, ये जान के मैं क्या करूं, मुझे बताना क्या करूं मैं। फिर डिबेंचर होल्डर को आपने डिपॉजिट की मीटिंग का नोटिस भेज दिया, तो वो बोलेगा भाई डिपॉजिट की मीटिंग है, मैं क्या करूं, मैं तो डिबेंचर होल्डर हूं, क्या कैसा सीएस है भाई, तो कौन बनाया तेरे को, ऐसा रिप्लाई आता है भाई, ठीक है, मजाक नहीं कर रहा। तो ये सब क्या एक्यूरेट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है, एक्यूरेट पर्सन को करनी है, उसके पास ही जाना चाहिए। यू एटीट्यूड, भाई जब आप किसी से कम्युनिकेट कर रहे हो आपको मेक श्योर करना है कि आप हम्बल लगो, आप कर्टियस लगो, आप एकदम वेल विशर लगो कि हेलो हेलो सर, आप मतलब हेलो गुड मॉर्निंग, ठीक है, ऐसा उसको तारीफ करो यार उसकी, ऐसा नहीं यार आप उसकी बेइज्जती कर रहे हो, भाई क्या भाई कहाँ रहता है तू, कौन से गांव में रहता है तू, आपने ऐसा लिख दिया है ना कि हमारा पोस्ट ऑफिस का उधर जा नहीं रहा इसलिए मैं तेरे को मेल कर रहा हूँ। ऐसे नहीं करना है कि आप बहुत दूर रहते हो लेकिन फिर भी आप हमारी कंपनी कंपनी के मेंबर हो, ये हमारे लिए बहुत ही गर्व की बात है। फंसा लिया भाई, अगला रीड करते भाई, तारीफ कर रहा है ये तो। ये क्या किया अपन ने, यू एटीट्यूड, प्यार से अपना काम निकलवाना सीखो, इसको कहते हैं यू एटीट्यूड। ठीक है दोस्तों, तो ये था प्रिकॉशंस, आपको किन किन चीजों का ध्यान रखना है जब एक कंपनी सेक्रेटरी किसी मेंबर, डिबेंचर होल्डर या डिपॉजिटर होल्डर से बात करती है तो। ठीक है, अब ये लेक्चर तो यहाँ पे फिनिश होता है, पर एग्जाम में अब क्वेश्चन पता ही क्या आएगा मैं आपको बताता हूँ। चलो देखो, precautions to be taken by CS while, while हाँ किन किन चीजों का ध्यान रखना है कंपनी सेक्रेटरी को, वाइल कम्युनिकेटिंग, कम्युनिकेटिंग आ सकता है या करस्पॉन्डिंग आ सकता है, कंफ्यूज नहीं होना है, कम्युनिकेटिंग या करस्पॉन्डिंग, ठीक है, ऐसा क्वेश्चन आएगा। अब विथ मेंबर, डिबेंचर होल्डर या क्या दोस्तों डिपॉजिट, अरे क्या फर्क पड़े, कुछ भी पूछे, अपने को एग्जाम में वो एट पॉइंट्स जो तीनों में लगते हैं ना, कोई भी आठ पॉइंट आपके हिसाब से जो आपको याद रह जाए उठाकर आपको लिखकर आ जाना है, और वो सभी को आपको दो दो लाइन में एक्सप्लेन भी करना है। ये क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में चार से पांच मार्क का, चार मार्क का आता है तो छह पॉइंट, पांच मार्क का आता है तो आठ पॉइंट, एंड ऑफ डिस्कशन, वापस कोई नहीं पूछेगा। चार मार्क का आया छह पॉइंट, पांच मार्क का आया आठ पॉइंट, एंड खत्म। तो इसी के साथ lecture number first of lesson number six seven eight comes here to end. ठीक है, एंड आई होप आप सभी को ये लेसन के जो पहला लेक्चर है मजा आया। मिलता हूं आप सभी से लेक्चर नंबर सेकंड में, जिसमें हम बात करेंगे कि किन किन केसेस में एक मेंबर कंपनी सेक्रेटरी से बात करता है, एक डिबेंचर होल्डर कंपनी सेक्रेटरी से बात करता है, एक डिपॉजिट होल्डर कंपनी सेक्रेटरी से बात करता है। तो इसके साथ lecture one and lecture two भी आपका एंड हो जाएगा। मैं अब आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा, ये एट पॉइंट्स के जो हेड पॉइंट्स है ना, ये तो आपको बिल्कुल नहीं भूलने, ठीक है। ये आठ पॉइंट आपका तीन क्वेश्चन कवर कर रहा है, और ये कितना इजी है भाई, ये पढ़ना पड़ेगा क्या अभी? ये तीन, ये एट पॉइंट में से आपको सभी का एक्सप्लेनेशन भी याद कर लो, मैं तो बोलता हूँ। और जो इसमें से अच्छा लगता है ना आपको, जैसे ये लूसिड लैंग्वेज लिख लेना, प्रॉम्प्ट रिस्पॉन्स, अच्छा मैं बता दूं कि आपको कौन सा कौन सा लिखना चाहिए। चलो यार अभी इतना भी काम कर देता हूँ, क्या याद रखोगे आप मुझे। सबसे इजी पॉइंट्स बताता हूँ जो अच्छा भी लगेगा दिखने में, ठीक है। चलो देखो, करेक्ट इन्फॉर्मेशन, ये आपका first point, lucid language second, prompt response third, secrecy fourth, courtesy fifth, image of company six, ये लास्ट में लिखना है इमेज ऑफ कंपनी आठवां, ठीक है। चलो यहां से कुछ उठाते हैं, पांचवा हो गया, क्या उठाया जाए यहां से?
और पता है क्या दोस्तों, इमेज ऑफ कंपनी नहीं लिखोगे आप, इमेज ऑफ कंपनी की जगह ये पॉइंट लिखोगे, image and goodwill of company. देखो ना दिखने में अच्छा लग रहा है, पॉइंट का हेड पॉइंट एकदम सुंदर लगना चाहिए। आठवां पॉइंट हो गया। छठवां किसको बनाया भाई? लीगल प्रोविजंस के साथ आप जा सकते हो सिक्स्थ पॉइंट के साथ। तो इस लीगल प्रोविजन की दो से तीन लाइन की एक्सप्लेनेशन आपके हैंड रिटन बुक में आ जानी चाहिए। छठवां पॉइंट हो गया। सातवां किसको बनाया जाए? हमने सेक्रेसी ले लिया है ना, प्रिसाइज इंफॉर्मेशन मैं नहीं चाहता पिक करना, और किसे पिक किया जाए। ओके, तो ये पॉइंट आपको लिखना है भाई, सेवेंथ इसे ले लो, और अपना ये कौन सा सिक्स्थ ना, हाँ कितने हो गए भाई, रुको देखने दो, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है चलो हो गए अपने सारे पॉइंट। लेकिन एक और पॉइंट अगर आपको चाहो तो ये एक्यूरेसी हो सकता है। आप बोलोगे सर आपने सभी कवर करा लिया, अब मैं यही कह रहा हूं ना यार, आठ पॉइंट है, आपको आठ एग्जाम में लिखकर आने हैं, और ये तीनों आठ, ये जो आठ पॉइंट है आप तीनों जगह यूज कर सकते हो। तो चलो फिर इस लेक्चर को भी अपन यहीं एंड करते हैं। मिलता हूं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में लेसन नंबर सिक्स सेवन एट के साथ। ये आपके भाई का इंस्टाग्राम आईडी, प्यार यहाँ पे बांटो, अच्छा लगेगा। मिलता हूं आप सभी से अगली लेक्चर में। टाटा, पढ़ाई करो भाई।